मुंबई के ही दूसरे शेत्र में एक और ऐसी बॉड़ी बिली पहचान नहीं हो पाने की वज़े से दफना दिया था पुलिस को बता चलता है कि मर्यम आसिप की पहली बीवी है और यहां मुंबई में वो अपनी दूसरी बीवी सबीना के साथ रहता था हाँ साथ हमने ही से मारा है मतलब यह घड़ी और अमूठी सभी ना की है नहीं साथ तभी चंदीगड़ और पटना से इंफरमेशन आई कि नैना सबरवाल और आशीश मिश्रा चंदीगड़ से और रादिका जहा पटना से गायब है और दोनों की ही काफी डीटेल्स आने में म मुंबई थी क्या हमने जो फोटो भेजी थी उसे देखकर नैना के माबाप ने पहचाना कि वो नैना की है या नहीं नैना और आशीश की लास्ट लोकेशन मुंबई है हमने जो फोन डिकोर्ड मॉबाइल लोकेशन डिकोर्ड्स निकालने है वो मैं अभी आपको भीज देत बाकी नैना के माबाप मेरे सामने बैठे, इनके मुताबिक लड़की की उम्र, कद, रंग, बाकी सब नैना से मैच हो रहा है, पर बोड़ी पर जो अंगुठी और घड़ी मिली है, वो इनकी बेटी नैना की नहीं है, वो सकता है ये दोनों चीजे उसने घर से जाने के बाद मुझे तो यही लग रहा है, नैना सबरबाल हुसे, सर कितनी कोशिश की नैना को ये समझाने की, कि वो लड़का तुछ से नहीं तेरे पैसों से प्यार करता है, लेकिन उसने हमारी एक नसुनी, हम तीन द्राज समझा रहे थे उसे, ये लड़का ठीक नहीं है, पर प्यार क मुझे आगे उसे कुछ भी नहीं दिख रहा था, तर आशिश नहीं हमारा है अमारी बेटी को, कहां है आशिश मुमभई पलिस पता कर ले, अगर आशिश नहीं नैना का फुन किया है, तो हम उसे कहीं से भी ढूंड का, राजेंदर जी, इता जी, मुमभई पलिस ने बोड सबरवाल और आशिश मिश्रा एक दूसरे से प्यार करतेजा, तो हमें इस बात के खबर नहीं होगी कि तूस लड़के आशिश के साथ घूम रही है, जब आखको पता ही है, तरोस एकी बात पर झगणने की जरुवत क्या है, नैना के माता-पिता आशिश और नैना के रिश इकलेश नैना के लिए रोज की बात थी जब नैना को समझ में आ गया कि उसके माता पता इस रिष्टे को और आशीश को किसी भी कीमत पर नहीं अपनाएंगे तो नैना ने घर छोड़ने का फैसला किया माता पता के नाम एक चिट्टी छोड़ी जिसमें उसने लिखा कि वो नैना को जाने दे और उसे उसकी जिंदगी आशीश के साथ उसकी खुशी से जीने दे उन्हें ढूनने की कोशिश ना करें और अपने माबाप की नामन्जूरी और घुस्से के बावजूद नैना आशीश के साथ भाग रही जीत है यह हमारी नैना नहीं है हमारी नैना हो जी नहीं सकती है पर मुसे तो लग रहा है कि मैं बोल रहा हूना यह हमारी नैना नहीं है नैना सब्रवाल के माता-पिता मुंबई आ रहा है मैंने ग्राफिवाले को भूला है वो डेड बॉडी के चेहरे ओर नेना सबरवाल के चेहरी की फेशिल मैचक है हुमारे पास नेयना की फोतो है फेशल मेचक को और से लिए प्रसें नहीं माच सकते हैं लिया है इसके बात सब्सक्राइब के उसके माबाप आचूके हैं निर्मला उनसे बात करें इसलिए मुंबाई पहुचते हैं, उसने फोन स्विच आफ किया हो राधिका की घड़ी इतनी महेंगी हो ही नहीं सकती ये अंगुटी भी उसकी नहीं है नहीं हुआ ऐसे कपड़े पहनती हमने कभी उसे ऐसे कपड़े पहने में नहीं देखा राधिका घर से भागी क्यों थी? यही तो समझ में नहीं आ रहा है उसके भागने के एक महने पहले उसे देखने लड़के वाले आये थे उसने खुद राजी खुशी शादी के लिए हां कही थी उस दिन वो कितने खुश लग रही थी फिर पता नहीं घर चोड़कर क्यों भागी? नहीं पता किया हर जगा है सब पट्ड़ा में हमारे घर के बाजमें जो दुकान थी वाँ वो काम करती थी वाँ भी किसी को कुछ रही बताई बस चुप चप अपना सामान लेके निकल थी पुलिस वाले बोले थे शायद वो भगई गई होगी फिर अचानक एक दिन यह मुझे फोन लगकर दिखाने लगी और कहने लिए देखिए यह शायद अपनी राधी का है आपको नहीं लगता हुआ यह राधी का है समझ में नहीं आ रहा है हमें नहीं पता वो घर से क्यों भागी होगी और नहीं हम यह जानते हैं कि उसे कौन और क्यों मारेगा यह संच है हमने बोडी के आंश को प्रिज़र्व करके रखा हुआ है हम राधीका और नैना दोनों के माबाब के डीने टेस्ट एक साथ कर सकते डॉक्टर मातरे राधीका के माबाब मुंबय आ चुके अब डीने सेंपल्स ले सकते कल तक नैना के माबाब भी आ जाए हम माबाब के बड़ी पहचान करने पर पूरी तरह भ्रहसानी कर सकते इसलिए डीने टेस्ट करवा कर रिपोर्ट जल्दे जल्द मंगवानी होगी ताके हम अपनी कहां चागे बढ़ा सके चार सितंबर 2019 को पुलिस को जिस सग्यात औरत की डेड बाडी मिली थी उसकी पहचान अब तक नहीं हो पाई थी लेकिन अब पुलिस को यह उमीद बंदी थी कि डीने टेस्ट के परिणाम से यह साफ हो जाएगा कि वो डेड बाडी किस की थी नैना सबरवाल की या फिर राधिका अचा की पर उससे पहले ही इस केस की ऐसी अंगिनत परतें खुलने वाली थी जो इस केस को सुलचाने की बजाए और उलचाने वाली थी मुश्किलें कम होने की बजाए और बढ़ने वाली अलो? सबरवाल बोरान अरे क्या किया तुने? भसवा दिया हमे तुझे पता है वो लोग मेरा और मेरी बीवी का यहने मैच करवाने वाले हैं उस डेट मोटी से ऐसे में तो हम... राजन जी, बेफिकर रही है, कुछ नहीं होगा आपको तुने कहा था कि काम पूरा हो गया है पर पैसे भी हम से पूरे ले लिए हाँ तो काम पूरा किया है ना मैंने पहले भी कहा था जब आपने बोला था कि वो बॉड़ी नेना से मिलती दूलती है मैं आज फिर से कह रहा हूँ आपसे आप निशिंत रही है, वो डेट बॉड़ी नेना की नहीं है एक बात पहता, तो नहीं उसे मार के कहाँ पेगा यह जानने की ज़रोत आपको नहीं है मेरा काम था मैने अच्छा से करते है आप चिंता मत करिये, कुछ नहीं होगा आपको शीला जी, पहले आप आजाईए आपको मेरा डेने सेंपल लेना पड़ेगा यह माकान जी, दोनों का ही सेंपल लेना पड़ेगा इनका लेने का मतलब नहीं है क्योंकि यह रादिका की सगी मा नहीं है रादिका की मा गुजरने के बाद मैंने इनसे शादी की थी आच्छा ठीक है, फिर आप आई शबीर, यह फोटो देख ले बाकी डीटेल में तेरे को तेरे मोबाईल ले भेज रहा हूँ लड़की का नाम रादिका जाया है इसका लाश्ट लोकेशन वीटी है बोले तो अब आगे किदर भी जा सकता है समझा ना, तो अपने लड़के लोगों को ना बेंडर तक, पुरा काम पे लगा उस्मान, तुभी देख ले यह नैना सबरवाल है और आशिश मिश्रा दोनों का लाश्ट लोकेशन गोरे गाउँ है गोरे गाउँ, तब तो भाव, यह लेडीज होगी जिसका बॉड़ी पुलिस को मिला है वो डीने से कंफाम होगा उस्मान अभी तो तु वो कर, जो आपन लोग हमेशा करते है यह लोग पक्का ना किसी सस्ता लोज में शुपा होगा जिदर सीसी टीवी वी सी टीवी नहीं होगा चल, लग जा भी काम पे ठीक होग सर, नैना और आशिष के फोन रिकॉर्ट के मुताबिक उन्होंने मुंबे में किसी से कॉंटेक निकिया और उन दोनों के फोन, इन दूम्बे में सुचाओ होगा वो सकता है दोनों और जान भूच कर आसा कि थी पर राधिका की केस में भी एक इंड्रेस्टिन डेवलप्मेंट राधिका की माँ शीला, उसकी असली मान ली है सौतेली माँ है राधिका पहले खुशी-खुशी शादी के लिए हां करके उसके बाद भाग कर मुंबई चल लिया थी और बैग्राउंड में कोई लव एंगल, प्यार, महबत, कुछ भी नहीं मिलता इसलिए मैंने पटना पुलिस से कहकर उसके फैमिली मेंबर और जिस लड़के से उसकी शादी देख लिया नितितु उन दोनों की चान बीन करने बुला है मैं उनके ही अपडेट का वीड कर रहे है इसकीज़ में सब सर पटना पुलिस काईपॉल नमस्ते सब निर्मला आपका शक बिल्कुल सही था गरबर सोतेली मा के तरप सही नेतिन चल अपूरी कहानी सुना हुए पर अगर तुमने जूट बोला तो तुम्हारी कहानी आदे में घद मुझाएगी लड़के और उसके माबाप के नाम पर पूरी फैमिली फरजी थी जो रादिका को देखने आया थी जब हमने लड़के नीतिन और उसकी नकली माबाप को तोड़ा तो पता चला कि जो नीतिन की फैमिली होने का नाटक कर रहे थे असल में वो लड़कियों के दलाल हैं तो सर रादिका घर से भागी नहीं थी उसके माबाप ने उसको इनकी हाटों बेच दिया था निरबला हमने उन पीनों की खुब धुलाई गी पर अब भी वो यही कह रहे हैं कि वो खुद भागी है इनका प्लान तो शादी के बाद बेच कर उसे धंदे पर लगाने का था राजन तुम कहना चाहते हैं कि शादी के नाम पर रादिका के माबाप उसे बेचना चाहते था नहीं से सिर्प मा बेचना चाहते है दचिका कि फोकेली मां मुझे, मुझे विश्वास नहीं हो रहे ऐसे को से शीला, क्या ये कहरी हुआ सच है पाल जुका है एकला तोड़ूँगे तुझे कि तुब बोलेगे तेरा नाम शीला है ही नहीं शीला शादी के नाम पर तुम मेरी बेटी को बेच रही थी? कल बोल, नेतेन और उसके देलाल पार्टनर को नहीं बेचा, तो किसने उनसे जादा की मत दी? रादीका को किसे बेचा? इसे बेचा? या इसे? रादीका जाकी कहाणी थे समझ में आ गई, उसकी सौताईली माँ से बेचना चाहती थी, इसलिए वो घर से भागी, तर भाग गई, या फिर उसकी माने अच्छे दाम मिलने के उम्मीद में उसे कहीं गायब कर दिया, तर हो सकता है इसमें आसीप महमत का हाथ, उसने रादीका को खरिदा हो, और जब रादीका ने धंदा करने से मना कर दी, तो उसे मार कर दी, आरे के जंगलों में मिली लाश, शायद रादीका जाकी हूँ प्रता जाकी हूँ तो इसे बेचा था? नहीं सर, मैंने राधिका को किसी को भी नहीं बेचा. मैं मानती हूँ कि शादी के नापर मैं राधिका को निती न और उसके साथियों को बेचना चाहती थी, लेकिन मैं ऐसा नहीं कर पाई क्योंकि उसके पहले ही रादी का घर चोड़ के बाग गई थी असीफ, सभीना के बाद तुने इस लड़की को मारा और इसका चेहरा को चलकर आरे के जंगल में फैक दिया तो यही है ना, रादी का जाए साभ मैं इस लड़की की शकल पहली बार देख रहा हूँ मैं तो इसे जानता तक नहीं हूँ मैंने सिफ सभीना को मारा है साभ १ाब सभीना इसको कहां से लाई होगी इसके साथ क्या क्या होगा असमा कि सभीना के एलावाख किसी को नहीं मारा है तेरा एक murder वे सामने 알को है, Sabina का, और दूसरा हमारे सामने है, Radhika physically CORR. अगर भूम पिर के हमाने पता चला है, कि दूसरा word बीटोरी तू नहीं किया है, लियाद रखने, एक तीसरा murder होगा, और जिसके बारे में किसी कोछ पता नहीं चलेगा, और उह murder, तर्वाद बूलिये ही पॉलिस्टेशन है? इस आउरत पे बेने कभी शक्त नहीं किया कि एस हौते लिए तो तुरी मेटी का भुरा चाहेगी तब भी शक्त नहीं किया जब इसने रादीका के लिए रिष्टा लाई थी तब भी नहीं पूर्ट! मैं कसम खा के कहती हूँ मैंने रादीका कुण नहीं बेचा वो खुद घर चोड़कर वाग गई है अब तु चेक चेक के बोलेगी तब ही तर जुन कम नहीं हो अब तु जेल में बैटके मूंड के अब तु जेल में बैटके मूंड के बौविन बहुत ही हड़वड़ी में निकले आपको लाश में लिए चार सितंबर की सुबह 8 बजे अब आप बोलिये साब तीन सितंबर की रात चार सारीक के सुबह साब मेरेको तो लगता है ये विना पहचा वाली औरत की बौड़ी ना नहीना सबरवाल की ही हाँ सर मैंने बताया था कि उदोनों लड़का और लड़की मेरे ही लौज में ठहरी कि उन दोनों की आइडेंटिटी कार की जराउस कॉपीज है जो उन्होंने रूम लेते विक दीती सर उन दोनोंने दो सप्टेमर की सुबह चेक-इन किया था और तीन दीन के लिए कि रूम बुकिया था बोल रहे थे गनपाथी विसरजन देखने के लिए मुंबई आये पता ने क्या हुआ अचानक तीन तारिक की राथ अड़बडी में चेक-आउट करके निकल देया हूँ से आपकी तो पांच तरही तक की बुकिंग है यहां मुझे पता है पर कुछ जरूरी काम आ गया था तो हमें निकलना पड़ रहा है और हमें हमारे एक दिन के बुकिंग के पैसे भी वापस चाहिए पैसे तो आपस नहीं मिलेंगे आपकी बुकिंग हो चुकिए अपकी वाज़से मैंने वूम किसी आपको नहीं दिया देखिए देखिए हम समझते हैं लेकिन हमें निकलना पड़ेगा वर्ना प्लीस धर कर दीजिये हमें बहुत जरूर थे वर्ना बोलती ही नहीं नहीं अपनों बहुत परिशाल लग रहे हैं नहीं ऐसी कोई बात नहीं और पैसे आप रखी है चलो तूनिये तो अरे बताए तो सहीं आ यह नहीं थे सर सच बता हो तो मुझे याद नहीं क्या कपड़े पहने दियो गोविनी पूचा था मुझे मैंने तब यहीं का था आप अपका बॉड़ी नहीं है वरना आपी बोलो इत्ती ना में हड़वड़ा के क्यो निकले कोई पीशे पड़ा होगा तभी ना और उनलो पूरी होगी केस और अभी कहा साब अभी तो आशिश को भी ढूंड के निकालेंगे अब यह मत बोलना के नेना और राधिका के अलावा कोई और भी मिसिंग निकला नहीं सर और कोई नाम सामने नहीं आया है लेकिन सर वो राकेश अगरवाल लखनुवाला वो हमारे पुलि तुम कह रहे हो के राकेश अगरवाल आया और उसके साथ जो लड़की है प्रिया अगरवाल वो उसकी बीवी नहीं है तो फिर कौन है? कौन थी वो जिसे इंक्वारी के इतने दिनों के बाद राकेश अगरवाल अपने साथ मुंबई पुलिस के पास लेकर आया था? राकेश अगरवाल ने अपनी बीवी प्रिया अगरवाल के जनम दिन पर गिफ्ट देने के लिए जेपसन वाच चुबली प्राइम एडिशन की घड़ी खरीदी थी इस जेपसन वाच का आरे में मिली अग्यात औरत की लाश के केस में आखिर क्या रोल्स था? तुम्हें लगता है कि वैसी घड़ी मैंने किसी और को भी गिफ्ट की है? की है क्या? राकेश अगरवाल खुद वीएस पुलिस टेशन पहुचा था अपने कुछ राज खोलने के लिए आखिर वो पहले ऐसा क्या चुपा रहा था जिसके लिए उसे लखनाव से मुंबई आना पा? इसके साथ साथ इसी समय इस केस से संबंदित एक चौका देने वाली जानकारी सामने आने वाली था सर, राकेश ने बताया कि उसने उस दिन एक नहीं बल्कि दो घड़ियां खरी दी और दोनों के बिलला गलग बनवाए थे सर, यह जानवी है वो दूसरी घड़ी मैंने इसी के लिए खरी दी थे और यही बात बताने के लिए हम लखनों से मुंबई आया है सर, मेरी वाइफ को डाउट हो गया है और इसलिए वो मुझे पर नजर रख रहे है मैं कब कहां कितना खर्श कर रहा हूं सब कुछ पॉइंट पर है है मिस्टर अकरवाल सर, यही तो पॉइंट है असल बात है कि मेरा और जानवी का वो अफेर है आगे बोली सर में सही सलामत हूँ, मेरे साथ कुछ गलत नहीं हुआ है यह सर देखिए, मेरे घड़े मेरे पास है ही सर, मैं भी यही बताना चाह रहा था सर, पता चला है कि कल हमापर पॉलिस ने और कुछ खोद निकाला अगर आप लोगों ने कुछ अलग याइंगल निकाला तो मेरे जिंदकी तो बरबाद हो जाएगी सर अब तुम हमें खोद आकर सामने से बता रहे हो कि तुमारा आफेर है इससे हमारा कोई लेना देना नहीं अब तुम कै रहे हो कि तुमने दो गडियां खरी दिया बरोसा है हो सकता है तुमने तीन गडिया धरी जो सच है वो सामने से आकर बता रहा हो ना जूट बोल रहाँ ना ही को चुपा रहा है थीक है आप दोने जा सकते हैं थेंक्यू सर पुलकरनी, पहले सबीन आई अब केस रादीका और नेना के बीच में अटक रहा है ऐसा लग रहा है कि इस केस की अंडी उपर तो जड़ गी पर गलने का नाम ने ले ले दिए सर फॉरेंसिक लाइब से बात किया मैंने टेनी रिपोर्ट के लिए पुने एक हटे का और टाइम जी पुलकानी और कितना वक्ट चाहिए बाइस दिन हो गए अब कब तक बटकते रहेंगे इस केस में लेट राइट सर अपका फोन स्विच ओट है क्या अरे बैटरी खतम हो क्या है सेरे लाइब केलिए दो बार काल आ चुका है साहराबाद से किसी pela आप से बात करना चाहिए शेर मताया कि वह आपको साहराबाद के किसी के विज़े से जानता है साहराबाद सफुनिअ नमस्ते सर, कैसे आप सर, याद आया, मैं कौन हूं आठ महीं ने पहले आप सहराबाद आए थे तब मैंने आपको आज अंदर जो यादो अच्छी तरह से आदो अच्छा नेर्वला बता रही थी कि तुम हमारे केस के बारे कुछ जानते हो सर अब कुछ दिन पहले में एक काम से बोपाल गया था मैं मेरे एक दोस्त मिला वो भी पुलिस में है उसी ने मुझे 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 मुंबई के इस अग्यात वरत वाले केस के बारे में बताया सर मुझे पूरा यकिन है इस उरत की फोटो और डिटेल्स आपने हमें भी भेजी होंगी पुरे उत्तर भारत में बेजिए तुम्हारे पास कुछ जानकारी है के जी सर सराथ से एक रिक्वेस्ट है आपको जो भी बताऊंगा वो आप हमारे सीनर इस्पेक्टर परिमल जी को मत पताना ना ठीका नहीं बताऊंगा बेफे करो सर यहां सहराबाद में क्लड़का है अ परिमल साब के चक्कर काट रहा है वो शाद पहली बार यहां पांस सेक्टमबर को आथा अपनी बीवी जोती शर्मा की मिसिंग कंपले लिखा है सर में अंदर आ सकता हूं आये सर मेरी वैब जोती कुछ पता चला उसका जोती जोती सर जोती शर्मा आज साथ आरी के सर तीन दिन होगा अब तक लोटी नहीं मुंबई से जोती हाँ याद आया तुमने बताया थे इसके बारे में यह एक सर दूसर शहरों में ट्रेवलिंग अपनी बीवी का पता करने पुलिस इस्टेशन आता है सर वो अपनी बीवी को ढूड़ने मुंबई भी गया था और वहां भी कुछ पता नहीं चला जोती शर्मा जी सर एक दिन अचाना कि इस अनुराव को देखकर मुझे लगा कि आप एक बोली की पहचान डून रहे हैं और यह अपनी बीवी और साथ दोनों ही नहीं नहीं मिल रहे हैं तुम मुझे इस जोती की फोटो और उसके पती का फोर नमर वह जो आसे हमारे पास अलड़ी दो लड़कियों के मिसिंग केसे हैं उनकी डिटेल्स भी काफी मिलती चलते हैं पट फिर भी तुम बेजो मैं द गयारनी उसने हिस्ट्री शीटर अमर फुलवडे का पता किया है जिसको नैना सबरवाल और इसके बॉइफ्टिंट आशिश मिश्टा की सुपारी थी जब पुलिस को यकीन होने लगा कि अग्यात औरत का शव पटना की रादिका ज्छाका है तब ही एक ऐसी खबर सामने आई जिससे उस शव के नैना सबरवाल होने की संभावना बढ़ने लगी पुलिस पहले से ही दुविधा में थी और तब उनकी मुश्किले और बढ़ गई जब साहराबाद की जोती शर्मा का केस भी सामने आ गया वो डेड़ बॉड़ी आखर इन तीनों में से किसकी थी इससे भी एहम ये था कि अगर ये डेड़ बॉड़ी इन तीनों में से किसी एक की है तो बाकी की दोलड़किया कहा है और अगर ये शव इन तीनों आउरतों में से किसी का नहीं है तो फिर किसका मुंबाई के हिस्ट्री शीटर अमर फुलवाड़े को नैना सबर्वाल और आशीश मिश्रा की सुपारी दी गई थी जो उन्हें मारने के लिए लगातार उनका पीछा कर रहा है वो अब पुलिस की गिरफ्त में था कामर फुलवड़े के जरीए पुलिस चंदीगड़ के कबीर तक पहुँची जो इस जुर्म का मास्टर माइंड और आखिर कार नैना सबर्वाल के पिता द्वारा रची गई साजिश सामने आने वाली ठीक उसी समय अग्यात औरत के शब की शिनाख करने के लिए जोती शर्मा का पती अनुराग शर्मा मुंबई पहुंचा तब नेना और आशिश का फोटो था मेरे पास मैं उनका पीछा कर रहा था मैंने ये भी पता कर लिया था कि गोरे गाउं के लौज में दोनों छुपे हुए तो ने आशिश मिस्राओ का हमारा बोल अब मैं कितनी बार बता चुका हूँ मैंने किसी को नहीं मारा मैं सच बोल रहा हूँ आपसे मेरा विश्वास करिये था नहीं मारा तो कहा है अब पांस सेप्टमबर को उन दोनों का मारने का सॉलिट प्लैन भी बना लिया था मैंने पर मालू मां कि च्यार के वो वह लोग वहां से कहीं निगल गए नैना और आशिश वो अमर को बेपकू बना के मुंबई से पता नहीं कहा चले गए मैं और मेरा पूरा ट्यू अक्खा पूरा नासिक सब जिका घूम के देखा पर किदरी भी नहीं मिले जाब पिर मैंने कबिर को फोन करके बता दिया तुझे और हमर को जितना जूट बोलना है बोल एक बाद टी एने रिपोर्ट आगी सब सामने आ जाए और नैना के बाप को भी खुब तोड़ा है उसने कुबूल कर लिया है उसने तुझे पूरे पैसे जब तुने उसे बताया कि तुने नैना को मारती है मैंने आप से जूट नहीं बोला नैना के बाप से जूट बोला क्योंकि वो लोग मुझे मिली नी रहता है पता निस साले दोनों कहा चले गए, मिली ही नी रहे, और शान मिलेंगे भी नहीं मिलेंगे नी को बोल दो उसके बाप को मार दिया, वो साला को उनसा दुमने जाएगा, और अपना पैसा भी मिल जाएगा जोती शर्मा की हस्बन, अन्राक शर्मा ने सारा सामान पहचान लिए उसका ये कहना है कि सारा सामान जोती का ही है चलो सर्ट ये जोती ही है, ये कप्रेद, ये सैंडल जोती का है, ये घड़ी, ये अंगुटी, ये सब जोती का ही है सर्ट सर्ट team, तक मैं ने सारी ये जोती है, ये सारी तक मैं ने सasia आया सामान जोती का है, ये 193600 फिल वीश्यावों, और जोती का ही है, ये लत句 पैसंद दूमान जोती, ये बीवी जोती है, येजिसा जोत बैसंवा है अय्वाला की है। आज पच्छीस दिनों पूरा पच्छीस दिनों में आपको एक बार भी ऐसा नहीं लगा कि आपको अपने पत्नी को यहां पर ढूड़ना चाहिए था जाहिए था सर पिछले पच्छीस दिनों से मैं हर रोज इस्पेक्टर परिबल की बास जा रहा हूँ कि उम्मई ही भी आया वे उस्कंपणी में भी गया जह जोतीज ने तीन सप्टैबर को आफरी मीटिंग की थी एक भार इव्लिस कि उस होटेल में गयाजा पर जोतीज रुकी थी और चार ससय माव percent में निकाली जाएं सब्सक्री को बास किहें पर वो बस कहते नहीं हम डूंड रहे हम डूंड रहे यह डूंड रहे वो और अब उल्टा मुझे कह रहे कि मैं जोती की परवाद नहीं करता मैं उसे नहीं डूंड रहा था अच्छा यह मेरी गलती है क्या कि यह अनराग मुंबाई गया महा पर इतना सब कुछ पता किया पर किसी पूलिस टेशन में गया इस्पेक्टर संजे मैं जूनियर नहीं हूँ आपका और मेरा उदा सेम है तो जरा अपना लहज़ा संभाल के बात कीजिए जिरूर संभाल के कर अगर आपने अपनी डूटी संभल के की होती अगर आपने जरा सी मेनद की होती न तो जोती के फोन निक और से आपको सरी डिटेल मिल जाती हाँ तो आप तो आपको डिटेल्स मिल गई होंगी या आप भी नहीं मिली 24 दिन इंस्पेक्टर परिमल 24 दिन एक औरत की लाश बिना पहचान के सटी रही अगर आपने अपना काम ठीक से किया होता तो 24 दिन नहीं लगते एटलिस्ट एक पती अपनी पतनी का किर्या करम तो ठीक से कर पाता लड़की मुंबई में गायब हुई थी मैंने उसके पती क पहले भी हो सकती है अरे हजीब बात कर रहे हैं अब मुझे का सपना आएगा कि उसका मडर हुआ है इसी के साथ भाग भी तो सकती है उसे छोड़कर लापरवाएं सिर्फ लापरवाएं अनुराग जी मैं ज्यादा कुछ तो नहीं कह सकता अब हमारे पास जोती की डिटेल्स है जोती के साथ इंसाफ हो यह सै यह लेड़ी हमारे ओटल में ठहरी थी इनके पती भी इनके बारें पता करने आये लेकिन सर यह चार सेप्टेमर की सुभा यहां से चेक आउट कर गई जा आई ही मैं आपको देख दो सेप्टेमर दुख्यक दो बज़े चैक इन किया था और दू दिन के रूम बूक मिसर रिशी मुझे आपको टर्के दो सब्सक्राइब लिके चार सप्टेमर तक एसारी से ठीवी पूरेंची जैए प्सक्राइब बूस की बार में जानना जाननी जोटी शर्मा इनके हस्बंड का भिलमें कई बार फोनाया इनके बार में पूछने के लिए थी सब्टेमबर क्या आप इससे मिली थी? हाँ, उस दिन हम लोग सुबा 10 बजे से लेके शान को 5 बजे तक यहीं थे मैं, जोती और हमारा डिजाइन कंसल्टेंट, चेतन उस दिन हम लोगोंने New Year Fashion Week के कलेक्शन को लेके काफी डिसकाशन किया था हम लोग New Designs पर डिसकास कर रहे थे, जोती के कुछ डिजाइन्स बहुत अच्छे थे और कुछ को मॉडिफाइ करने की जरूरत थे हमने बहुत सी चीजों के बारे में डिसकास किया, डिजाइन, मार्के ट्रेंज, इवन स्ट्राटिजी जोती डिजाइन्स मॉडिफाइ करके तीन महीने बाद वापस आने वाले थे पर कितना अजीब लग रहा है ये सोच कर कि वो वापस घर पहुचे ही ने वो आपके साथ regular काम करती थी, अकसर आते जाते रहती थी Yes, she did, every quarterly में एक बार आती थी, next season का fresh collection लेखे और इसके बावजूद भी, इतने दिनों तक, इसने ये जानने की कोशिश नहीं की, कि वो कहा गई थी We spoke to her husband, और हमने भी उसे कई पर कॉल किया, और Chetan ने भी उसे back-to-back कई पर emails किया, लेकिन उसने कोई reply नहीं नहीं दिया Chetan Gupta का है, he is a consultant, जब उनकी जरूरत होती है, वो तभ ही आते है, he is not our regular employee My God, I don't believe this Mr. Chetan Gupta, आपकी बिलीब ना करने से कोई फरक नहीं बढ़ता है, Jyoti is dead now, वो 24 दिन पहले ही मर चुकती है Thilala, आप ये कर सकते हैं, पुलिस्टेशन आ सकते हैं, हमें आपके साथ हुए उसकी लास्ट मीटिंग, ऑफिस से होटल की जर्नी, और होटल से हैरपोर जाने जर्नी जर्नी जहाँ वाँ फ्लाइट लेने वाने, इनके बात करें Jyoti, तुमारा विंटर क्लेक्शन बहुत अच्छा है, I really like your designs, thanks ya, but अब बहुत काम बच्छा है, so, तुम कल जा रही हो, या फिर कोई और क्लाइंट मीटिंग लाइप है, अब वस घर जाना है, एक हफते से बाहर हूँ, घर जाके दो दिन रेस्ट करूगी, फिर काम शुद सर दो दिन में होटल में उससे कोई मिलने आया था, और इन दो दिनों में, जोती ने डियार डिजाइनर कंपनी के ओनर रीचा, और उनके कंसेंटर, केतन गुपता, ये ने जोती अफने डिजाइन सप्पाई करती थी, इन दोनों के अलागा किसी से बात ने कि, ताजुब की बात है, सीसीटी में भी साफ दिख राए कि आपकी वीवी ने चार सेप्टेंबर की सुबह सारे तीम बज़े, होटल से चेक आउट लिया, पर एएरपोर्ट जाने के लिए उन्होंने क्या और कहां से यह देखे, यह देखे, जोती ने बिलका प्रेमेंट पहले ही कर दिया था, अब वो उसे ब्रूम की चावी देने के लिए, वहां से कोई ट्रांसपोर्ट ने मंगवाई, टैक्सी आउटो कुछ भी नहीं, सर, वो टैक्सी बुक करने के लिए हमेशा स्पीड अप यूज करती थी, वो देखा आंग में, देकनी यह जो रेंटल कैब होती है, आपको आपकी पिक अप लोकेशन से पिक करती है, और ड्रॉप लोकेशन पर ड्रॉप करती है, अगर जोती ने कैब बुक की थी, तो जोत स्पीड करने के लिए होटल के गेट तक तक तो आता है, हाँ, क्योंकि एक दिन पहले तीन सम्टमबर को, जोती ने जो क्याब बुक की थी, उसका ड्रॉप लोकेशन होटल का इंटर्स है, जो कि सीचिटी में भी साम दिख रहा है, यह देखिए, आप कीह रहे हैं के जोती हमेशास स्पीड UP कैब से अक अस ने पहले पूक करती है, तो शायद उसका बिल भी स्पीड असे पटाया ते इस पर नहीं की हो यहक जोती ने आपको कुछ पताया थे इस पर में नहीं सर एसा तो कुछ नहीं बताया उसने तीन तारी की रात को जब बात री थी तो बस ना का कि चार की सुबाद छे पचीज की फ्लाइट है सहराबाद के लिए बस एपट अथरटीस ये बता चला है कि जोती शर्मा ने चार सप्टेंबर को अपनी फ्लाइट में सकी तीन सप्टेंबर को सुबह आठ बचे मीटिंग के लिए जोती ने बोरिवली इस ते अंधरी इस बियार डिजाइन्स के लिए क्याप बुक की तीन सप्टेंबर की शाम को ह पाच बच के पच्टीस मिनट पर जोती ने कैप बुक की थी अंधरी इस से बोरिवली इस अपने होटल के लिए कैप ड्राइवर का नाम था अजय देशमान स्पीड़ कैप सर्विसेज के अनलाइन ऑपरेशनल टीम ने हमें बताया कि जोती हमेशा से उनके सर्विसेज यूज करती लिकिन चार्ट सप्टेंबर को उसकी अकाउंट से कोई भी कैप बुक नी कुई मतलब पक्का उसे कोई एर्पोट पे ड्रॉप करना हो कि अनुराग मैं आपसे सीधा पूछता हूं कि आपको कभी भी ऐसा लगा कि आपकी बीवी जोती का कहीं कोई अफेर चला तर्फ पॉसिबल ही नहीं ऐसा बुछ नहीं था चेतन गुपता इसे तो जानती हो आपकी बीवी तीन सप्टेंबर को होटे लोट देवा उसे उसक सब्सक्राइब को अच्छे से जानता हूं हमारी शादी को तीन साल हो चुके थे सर अवरी लव मैरे जुई थी हम इस दूसरे से बहुत प्यार करते हम खुछ थे इक दूसरे के साथ लोयल थे ना कि सर राग उस राथ होटल में जिस ते कोटेगाड के ट्यूटी थी उससे प्री बात किया उसका भी यह कहना था कि वो किसे जाननेवाले के साथ ही कर थी थे सर मैंने। मैंटम supports I m backed by Hot तरफ गई थी लेगन सर मुझे नहीं मालम कुन को लेने कौन आया था और वो किसके साथ यहां से जोती के फोर्न रिकॉर्ट के मुताबिक उसने कोई कैप भूग भी नहीं कि सर मेरी जोती उन लोगों में से है यह निजो किसी के साथ भी चली जाए और चेतन से तो मैंने खुद इती दफा बात किये जोती के गाया बोने के बाद उसका हर बार यही कहना था कि जोती से आखरी बार वो तीन स्प्तंबर कोई मिला है हाँ सर मैंने उसे आखरी बार तेन सितंबर कोई देखा था तो उस दिन आपने जोती से लिफ्ट क्यों ले आपके पास तो अपनी गाड़ी है सर एक्चुली उस दिन गंपती विसरजन था डेट दिन का पास ट्रैफिक होता है सर तो उसे अवर्ट करने के लिए मैंने रिक्षा लिया ओफिस के लिए तो सुबह जाते वक्त आपने जोती सी लिफ्ट ने लिए नई सर मैंने बस वापस आते लिफ्ट लीती Rap सर मैंने जोती को आफर नहीं किया और नए जोती नहीं मुझसे कहा था कि मैं उसे एरपोर्ट पर शोड़ता हूँ वैसे बिसर जोती फर्स्ट टाइम मिटिंग के लिए मुंबे नहीं आई थी वो अक्सर आती रहती है और अपना ट्रांसपर्ट वो खुद मैनेस करती है अगर में इतना तो पता है कि जो मारे की वो जोती है हम सब को चेक करें उसके कॉल्स सेमेस सोचल नेट्वर्किंग अकाउंट सीमेल सब कुछ तो बॉस अगर तुम्हें लगता है कि तुम पज जाओगे तो गलत लग रहा है आप मुझे डरा क्यों रहें सर ऐसा कुछ भी नहीं है जोती वोज लाइग मतलब हम दोनों सिर्फ साथ में काम करते हैं सर इससे जादा हमारे बीच में कुछ भी नहीं है उस दिन उस अरत के साथ यह आदमी था यप तुने उसे बुरी वली से अंधरी इस्ट में शुड़ा था नहीं साव यह नहीं था वो तो अकेली थी और पूरे टाइम मोबाइल पीजित था मैंने उने बुरी वली में होटल के बाहर से पिक किया था और अंधरी इस्ट में रास्ते में बीच में कहीं भी नहीं रू के था तो पूरे टाइम मोबाइल पीक कि जिस साब यहैई शाब यह साथ था उर्जिन माडम के सब इंग इनको गोरे अव दिनडोशी सिगनल के पास एक सोसाइटी के बार ठोड़ाता मैंने। इनके लिए तो मैडम ने खास बोला था, प्लाइवर से गाड़ी मत लेना, इनको रास्ते में छोड़ना था फिर, फिर क्या साब, मैडम को बोरिवली इस होटेल के पास छोड़ा और वहाँ से में निकल गया तो मारा कियो तुम्हें उसे? आप, अब आप क्या बात करें, मैं क्यो मारूँगा मैडम को? तुने नहीं मारा तो किसने मारा उसे? मुझे क्या मालूम साब, मैं तो मैडम को होटेल पे छोड़के वहाँ से निकल गया था आप चाहिए तो स्पीड़ अप के बुकिंग आफिस से बता कर लो मैं वहार उका तक नहीं था साब आप कुछ भी बोल रहे हैं सर, ऐसा कुछ भी नहीं है मेरी अल्रेडी ये गल्डफेंड है सर और जोती से मेरा कोई अफेर्ड नहीं है अगर अफेर्ड होता भी, तो मैं उसे क्यो मारूँगा? तो तुम कहना चाहते हो कि तुमने जोती को नहीं मारा हाँ सर में कितनी बार कह चुक हूँ आप से कि मैंने जोती को नहीं मारा हूँ जोती की लाज जिस दिन मिली थी उसके बारा दिन बाद दफना दी कई थी क्योंकि उसकी पहचान नहीं हो पाई थी और अब पहचान करने के लिए ही उसे वापस बाहर निकाला जा रहा था अनुराग ने बॉडी को पहचान लिया था बोज की बीवी जोती शर्मा ही थी ना नैना सबरवाल थी और ना ही रादे का ज्छा डियने रिपोर्ट से भी यही सावित हुआ कि वो बॉडी रादे का ज्छा और नैना सबरवाल में से किसी की नहीं थी हाँ जग्दिश नैना और आशिश का कुछ पता नहीं चला है हम इस केस पर एक दूसरी टीम लगा रहे हैं नहीं नहीं अब उसकी कोई ज़रूत नहीं हमें नैना की चिठी मिली उसने लिखा है कि उसने और आशिश ने साधी कर ले अब वो बिल्कूल ठीक है और एक रिक्वेस्ट भी कि है है हम किसी को ना बताएं कि वो अब कहा है चलो अच्छा है आपका केस तो अच्छे नोट पे क्लोज हुआ और आपका अच्छे नोट पे तो नहीं पर अब हमें पता चल गया कि वो डेड़ बॉड़ी किसकी थी जोती शर्मा नाम था अब हमें उसके खातिल और कतल के मकसद का पता नहीं जोती का कतल और उसके कतल का मकसद बेहत चौकाने वाला थी और इस केस में पुलिस की जान जैसे जैसे आगे बढ़ने वाली थी उसमें कोई खास उतार चड़ाव नहीं आने वाला थी पर सबसे दुखत बात ये थी कि जोती ने एक ऐसी गलती एक ऐसी लापरवाई की थी जिसकी कीमत उसे अपनी जान दे कर चुकानी पड़ी इस गलती के बारे में उसके परिवार में भी किसी को नहीं पता था सब इस से अन्जान साब आप या तेरे स्वीड़ कर से पता किया हमने उन्हें ने बताया कि चार सप्टमबर की दुपर तीन बज़े तक उन्हें को भुकिंग नहीं नहीं लिया होगा वो तभीयत ठीक नहीं रहती तो नहीं लेता भूपन साब तो फिर तू पूरे दिर घर पही रहोगा हाँ साब क्यों पूछ रहे तो फिर सुबह साड़े नौ बजे चिन्मय पाटिल के गाराज पर तेरी गाड़ी खुदबख खुद चली गए थी धूलने के लिए आपका तीर एकदम निशाने पर लगा है साब ये दोनों ड्राइवर रजेश टिवारी और अजेश देश्माने की एक-एक हरकत पता किये हैं अम लोगों और क्या पता चला दोनके बारे राजेश टिवारी खुद तो क्लीने साब लेकिन ये अजे देश्माने इसने चार सितंबर की सुभर साड़े नौ बजे चिनमे पाटिले गराज में अपनी गाड़ी क्लीन करवाई और ये चिनमे और अजय दोनों दोस्तर साब और सर, स्पीड अप कैप सर्वीस से हमने पता किया है, चार सप्टेंबर की दुपएर तीन बजे से पहले, कोई बुक्न नहीं ली थी साजे ने और स्पीड अप कैप के रिकॉर्ड से भी पता चाला है कि जोती ने एरपोर्ट जाने के लिए कोई टेक्सी बुक्ने की थी, राइट? यस सर, आप समझे, फुल करने ही, पहले इस चिनमे पाटिल को ठाओ और बाद में अजय को, अब ये केस सॉल्ब हो जाएगा चिनमे पाटिल, जी माडम, महीं हूँ, चार सप्टेमबर, अजय देशमाने की गाड़ी तुने धोई थी, हाँ माडम, वो हमेज़ा गाड़ी दुलवाने के लिए मेरे पास ही आता है, दोस्तों हो मेरा, आज तेरी दुलाई के बारी, चल, याँ साब, खून के दबरे थे अजय गाड़ी में, अग खून के दबरे देखने के बाव जी तुने गाड़ी को दो दिया, पोछाने इससे, मैंने साब, मैंने पूछा था उससे, अजय तुन का इगा है, अगर कोई लफडा रेगा ना, अरे यार, कोई लफडा में की है, अरे खूने इसलिए तो अरे लफडान, ये तो खून का से आया, सुभा सुभा बुकिंग छोड़ कर वापस आ रहा था, तो हाईवे पर एकका एक्सेडेंट हुआ था, अब उस बिचारे को होस्पता लेके गया, तो उसी का खून लगा होगा शायद, अरे मैंने पुलिस को रिपोर्ट किये, अब एक्सेडेंट करने वाला पकड़ा गया है नहीं, वो पता नहीं मुझे, साब, आप चाहिए तो उसको पूछ सकते हैं, कि मैंने उसको पूछा था कि नहीं, और उसने बोला था कि नहीं, साब, आप ऐसा खाली फोकट मुझे मढ़ा, खाली फोकट, धोने से पहले तो नहीं गलती हो गई साब हाल तुमें टाइम जाएगा मैडम, मतलब वो गाड़ी टाइम पे आई, नहीं आई, अच्छा चलो ठीके बारासो ले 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 ना, पर आजाना, ठीक है मैडम, आजाओंगा मैडम, आप कल सुबह थोड़ा चल के आजाएगी वो नाके तक, क्या है ना, सुबह अगर कोई गाड़ी ले के आया होटेल में, तो ना वो निकल पाएगा, ना मुझे निकलने देगा, हलतों में टाइम खराब होगा, और चेकिंग विकिंग में भी टाइम जाएगा ना, अच्छा, जिस नाके से अभी अपने टॉन लिया वही पर आना है, हाँ वही, मैं ठीक, साइड़े तीन बजे बहुत जाओंगा, आप आजा, अर मैडम, मतलब तु पहले से सोच के रहा था के मडर करना, इसलिए होटल के सेसी टीवी के बाहर बुलाया, मारा क्यों, वह दिखने में पैसे वाली हाइफाई लग रही थी, गपड़ा भी अच्छा पहने थी, बारा सो क्या वो साड़े सौच सो बुलती, तो भी मैं जाता, मुझे लगा अच्छा पैसा होगा उसके पास, मैं एक मोके की तलाश में था, गोरे गाओ के पास पहुचने तक उसके आख लग गई, मुझे मौका मिल गई, तु मैंने आरे की तरफ गाड़ी मोले, थे थे दृटे, बच्छाओ! रुक! बच्छाओ! रुक! प्रीज मत्मारो मुझे! मत्मारो! तुमचो अचेल लेरो प्रीज मत्मारो! पैसे कितने मिली? पर्स में भी खाली 3000 कैश निकलो! वो 3000 क्यालो और कुछ नहीं मिला साब! मैंने सुचा आप वापस जाकर घड़ी अंगूटी सोने वनेगा कुछ होगा तो निकाल लूँगा! पर फिर मैं डर गया! वापस गया और कोई आया तो मैं फश जाओंगा! तो उसे देखका तुझे लगा कि इसके पास बहुत क्याश होगा? हाँ साब! गाडी में वो साहब और मैडम डिजाइन विजाइन की कुछ 25-25 लाग की बात कर रहे थे! मुझे लगा! जोती शर्मा की बॉडी उसके पती अनुराग शर्मा को सौंपती गई और साहराबाद में अनुराग और उसके घर वालों ने जोती का अंतिम संसकार कर दिया अजे देश माने पर जोती शर्मा की हत्या के लिए IPC की धारा 302, सुबूत मिटाने के लिए IPC की धारा 201 301 और लूट पार्ट के लिए IPC की धारा 397 के तहट मुकत्मा दर्ज किया गया है Sir, रादिका जहा का केस सौल्व हो गया है रादिका मिल गए? हाँ, लेकिन कहा है ये नहीं पता रादिका के पिता रमाकान का कॉल आया था सुनकर अच्छा लगा कि नैना और रादिका दोनों सही सलामा पर जोती, उसके साथ बुरा हो जोती शर्मा के साथ जो हुआ वो बहुत ही दुख़द और दर्दनाक था इसमें जोती की कोई गलती नहीं थी वो बिचारी कैसे सोच सकती थी कि एक साधारन सा दिखने वाला टैक्सी ड्राइवर जो उसे हुटल छोड़ने जा रहा था वो रात में उसे मार कर लूटने की प्लैनिंग कर रहा है हाम इंसान रोज मर्रा की जिंदगी में किसी भी वज़ा से मिलने वाले आसपास घूमने वाले सभी लोगों को तो शक्की निगा से नहीं देख सकते बेशक हम हर किसी को तो शक्की निगा से नहीं देख सकते लेकिन हमें ये समझना होगा कि सतर्क रहना जरूरी है अगर आप देर रात कहीं अकेले जा रहे हों तो अंजान व्यक्ति पर भरुसा ना करें और अपनी पूरी इंफोर्मेशन अपने सगे संबंदियों, अपने दोस्तों तक पहुंचाएं ऐसा जरूरी नहीं है कि हर इंसान अपने दिमाग में कोई शड़ेंत्र लेकर खुम रहा है लेकिन ये पहचान पाना भी तो मुश्किल है ना कि किसके इरादे नेक हैं और किसके नहीं अब मैं अनूप सोनी आपसे विदा लेता हूँ और याद रखें, क्राइम और आपके बीच में सिर्फ इतना फर्क है कि आप कितने सतर्क हैं सतर्क रहें, सुरक्षित रहें, जहिए